psychological analysis trading में बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कितना भी technical analysis कर लो, कितना भी मनी मैनेजमेंट कर लो, कितना भी फंडामेंटल एनालिसिस कर लो, अगर आपका psychological analysis सही नहीं है तो आप मार्केट से पैसा बिल्कुल भी नहीं कमा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों के सामने हम लोग दो चार्ट खुले के रखे हैं, एक है निफ्टी का चार्ट, एक है बैंक निफ्टी का चार्ट। आज लाइव चार्ट में आपको समझाएंगे किस तरह से आपको लाइव एनालिसिस करना होता है एंड आपके साइकोलॉजी को एनालिसिस कैसे करना होता है। तो इस वीडियो में बने रहे एंड सीखने की कोशिश करें किस तरह से आपको technical analysis, फंडामेंटल एनालिसिस के साथ साथ आपको psychological analysis करना चाहिए। ठीक है, एंड जिन लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, लाइक कर दीजिए एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, psychological analysis करने से पहले हम कर लेते हैं पहले technical analysis. तो मार्केट यहाँ पे थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में हम निफ्टी के चार्ट को देख रहे हैं, जिसमें 21,600 के आसपास मार्केट घूम रहा है। तो अगर इसको छोटे टाइम फ्रेम में लेके जाएंगे तो अभी हम पहले इसको पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में लेके जाते हैं। तो जैसे हम फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में आए, इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं इस चार्ट को। चलिए, तो फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में देखेंगे मार्केट सुबह से यहाँ से गिरने का स्टार्ट किया, फिर यहाँ से रिवर्स किया, फिर यहाँ से। तो अगर इसमें ट्रेंड लाइन को हम ड्रॉ करेंगे तो फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में देखेंगे तो मार्केट यहाँ से यहाँ तक आता है, फिर यहाँ जाता है, स्विंग हाई बनाता है, फिर यहाँ से स्विंग लो बना, हायर लो बनाता है, फिर देन देन तो यहाँ तक सब कुछ सही है। मार्केट फिर यहाँ पे जाता है, फिर यहाँ पे लो को ब्रेक नहीं कर पाता है। ठीक है, तो अभी तक का जो सफ़र है मार्केट का वो लोअर लो बना रहा था, बट यहाँ पे आके वो ब्रेक नहीं कर पाया, यहाँ पे मार्केट रुक गया। तो इसका मतलब है अभी साइकोलॉजी काम आएगा। ठीक है, तो साइकोलॉजी देखने के लिए आपको पहले बड़े टाइम फ्रेम में जाना होगा। थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में जाओ। जैसे आप थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में जाओगे तो आपको यहाँ पे एक सपोर्ट नज़र आएगा। ठीक है, जहाँ पे मार्केट आप देखे होंगे नीचे से अगर देखते हो मार्केट को, अगर नीचे से देखते हो तो यहाँ पे राउंड अप करके वो यहाँ पे एक सपोर्ट जोन बनाया है। अब इस सपोर्ट जोन अगर है तो यहाँ पे अगर मार्केट रुक रहा है तो यहाँ पे हमको और थोड़ा सा नीचे के लिए जाना बिल्कुल भी नहीं चाहिए।
तो ये हमको ये सपोर्ट बता रहा है। तो फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में जैसे आएंगे तो हमको यहाँ पे एक सपोर्ट नज़र आता है। अब इसको और छोटा टाइम फ्रेम कर देंगे। तो यहाँ पे आपको क्लियरली देख सकते हो आप, ये जो स्विंग लो कंटिन्यू था वो यहाँ पे फ़िलहाल रुक चुका है। अब ये साइडवेज जा रहा है मार्केट, ठीक है। तो इसको एक हम रेंज बना देते हैं, ये ट्रेंड लाइन लो और इस चैनल पे मार्केट अब आ गया, राइट। अब मार्केट इस चैनल के अंदर घूमने का ज़्यादा चांसेस है। तो इसको देन हम थोड़ा सा बड़ा टाइम फ्रेम थ्री मिनट्स में लेके चलते हैं, ठीक है। तो जैसे आप थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम में आओगे तो वही नज़र आएगा आपको। तो आप चलते हो ऑप्शन चेन में, तो एक मार्केट देख लो पहले ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड में कॉल राइटर है नाइन्टी फोर थाउजेंड, जो कि एक अच्छा खासा कॉल राइटिंग है, ठीक है। पुट राइटर बिल्कुल भी नहीं है, तो पुट राइटर अगर ज़्यादा नहीं है तो मार्केट ऊपर जाने का चांसेस कम है और कॉल राइटिंग भी अच्छा खासा है, ठीक है, इस लेवल पे। तो ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड में अगर कॉल राइटर है तो आपको यही सजेशन दे रहे हैं मार्केट की ये एक क्या है, रेसिस्टेंस है। तो अगर ये रेसिस्टेंस है तो हमको यहाँ से कॉल बाय नहीं करना चाहिए। अगर यहाँ पे पुट साइड में है तो पुट साइड में भी ज़्यादा नहीं जा सकता। तो अब psychological analysis की बात आ जाती है, तो यहाँ पे साइकोलॉजी क्या हो सकता है। अगर मान के चलो किसी रीज़न से अगर ये नीचे की ब्रेक कर दिया तो क्या नीचे गिरेगा ज़्यादा? क्योंकि ऑप्शन चेन हमको ये बोलता है कि, कि अगर देखेंगे तो ट्वेंटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में ज़्यादा पुट रिटर्न नहीं है।
ओनली ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। तो इसमें अगर पुट राइटर ज़्यादा होता तो जितना नीचे गिरता उन लोगों का पोजीशन काटना पड़ता, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा पुट राइटर नहीं है। तो हमको साइकोलॉजी यही कहता है कि अगर मार्केट नीचे गिरेगा भी वो वापस आ जाएगा, क्योंकि यह नीचे स्टॉप लॉस किसी का ज़्यादा नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमको बिल्कुल भी पुट साइड नहीं जाना चाहिए साइकोलॉजिकली, और कॉल साइड में यहाँ पे नहीं जाना चाहिए। बट हाँ, अगर इस लेवल को ब्रेक कर देता है किसी भी रीज़न से, ठीक है, ये जो हायर हाई था, ठीक है, इस लेवल से अगर मार्केट निकाल के अगर ऐसे करके कंटिन्यू मान के चलो ऐसे हायर हाई बना देता है, ठीक है, अब यहाँ से हो सकता है तो ऐसा कुछ अगर देखने को मिलेगा तो हम कॉल साइड जा सकते हैं, वरना हम नहीं जा सकते। तो ये साइकोलॉजी यहाँ पे ये काम आया, कॉल राइटर है बट कॉल राइटिंग कटेगा तो जाएगा, ठीक है। बात को एक बार में आपको समझ में नहीं आएगा, अब वीडियो को बार बार देख लीजिएगा तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, क्योंकि पुट राइटर यहाँ पे ज़्यादा नहीं है, कॉल राइटर ज़्यादा है, तो कॉल राइटर ज़्यादा है तो कॉल राइटर जैसे ट्रैप में आएगा वहाँ से मार्केट ज़्यादा भागेगा। हो सकता है कि सीधा सीधा भाग जाए, तो अगर मौका मिलेगा अप साइड में यहाँ रेंज ब्रेकआउट करेगा तो आपको कॉल साइड के लिए जाना है, वरना आप शांति से रखिए, कुछ ना करिए, दिमाग को जितना शांत रखेंगे उतना ज़्यादा बेटर है। तो अगर आपको ऐसे ट्रैपिंग ट्रेडिंग नहीं करना है तो आपको चाहिए होगा ट्रेड ही ना करे, क्योंकि जो डाउन ट्रेंड था डाउन ट्रेंड यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। बट अगर किसी रीज़न से मार्केट हो सकता है कि ये नीचे भी गिर जाए, हो सकता है यहाँ से वो ऐसे नीचे भी आ सकता है, बट अगर नीचे आएगा तो क्या हमको ट्रेड लेना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि यहाँ पे पुट राइटर नहीं है। हो सकता है एक दिन ऐसे तुरंत गिर जाएगा, बट बहुत ज़्यादा दिन क्या होगा कि ये यहाँ से बाउंस बैक कर देगा, ठीक है। ऐसे करके आपका बार बार आपका स्टॉप लॉस खाएगा, तो ऐसे आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है, ठीक है। जो साइकोलॉजी डेवलपमेंट आपको रखना है कि मैं अपने स्ट्रेटेजी में रहूँगा, या अप साइड में ब्रेक करेगा तभी हम ट्रेड लेंगे, डाउन साइड में ब्रेक करेगा तो ट्रेड नहीं लेंगे। तो इस तरह से साइकोलॉजी के लिए आपको फिट रखना है अपने दिमाग को, क्योंकि ओवरऑल मार्केट का जो ट्रेंड है वो आपको बड़े टाइम फ्रेम में दिखेगा। तो थर्टी मिनट्स टाइम फ्रेम में जाओ, आपको यहाँ पे नज़र आएगा, क्योंकि मार्केट क्या है, मार्केट है बुल साइड में। तो ये और एक दिन ऐसा हुआ था कि मार्केट लगातार गिर रहा था, लेकिन अल्टीमेटली मार्केट अप साइड में आ गया। तो ऐसे ही आपको साइकोलॉजिकली स्ट्रांग रहना है, psychological analysis आपको करना है, जो वीकली एनालिसिस है उस हिसाब से, यानी थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में जाओ, अब देखो मार्केट का असली ट्रेंड क्या है। तो असली ट्रेंड के साथ चलो तो ही फ़ायदेमंद रहोगे, अगर असली ट्रेंड के साथ नहीं रहोगे तो आपको जिस तरह से इस दिन गिरा था उस दिन प्रॉफिट आएगा, लेकिन ज़्यादातर दिन आपको नुकसान ही होगा। तो हम तो भाई ट्रेंड के साथ चलेंगे क्योंकि trend is traders friend, but आपको क्या करना है आप डिसीजन खुद लो, ठीक है। हम तो चले अपने हिसाब से। अभी psychological analysis में आपको देखना है टाइम। अभी देखिए टाइम है बारह बजकर ग्यारह मिनट। तो अभी अगर यहाँ पे ब्रेकआउट मिलेगा तो हम एंट्री नहीं करेंगे क्योंकि मार्केट के पास अभी भी बहुत टाइम है वापस रिवर्स करने के लिए। तो जितना देर में हो सकता है यहाँ पे साइड करके अगर बाद में जाके देता है दो बजे के बाद तो ही हम लेंगे। तो psychological analysis में हमेशा टाइम का भी ध्यान रखिए, मार्केट के पास कितना टाइम है रिवर्स करने के लिए। तो उस टाइम पे अगर ब्रेकआउट देता है जब जो सेलर्स हैं उनको मौका ना मिले पोजीशन साइजिंग करने का, तब अच्छा ब्रेकआउट मिलेगा तो आप एंट्री कर सकते हो। अगर वो ब्रेकआउट अभी दे देता है तो एंट्री करने का फ़ायदा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अगर आपको एंट्री मिल मिल रहा है सिक्स फोर्टी के आसपास तो आपको बिल्कुल सेवन हंड्रेड तक का टारगेट रखना चाहिए, जो उसका हायर लेवल है इसके ऊपर तक आपका टारगेट होना चाहिए। और स्टॉप लॉस बिल्कुल इसके बीच में, ठीक है, इस स्विंग लो के नीचे आपका स्टॉप लॉस होगा, ठीक है। तो स्टॉप लॉस का हमेशा ध्यान में रखिएगा और टाइम का भी हिसाब लगा लीजिए कि मार्केट के पास कितना टाइम है, ठीक है। तो psychological analysis में टाइम बहुत फैक्टर करता है।